अब्बा आप खाना क्यों नहीं खा रहें? मैं बहुत परेशान हूँ धान का बीच खरीदने के लिए मेरे पास पैसे नहीं लेकिन प्रवाई का वक्त तो आ गया है मुझे मालूम लेकिन उधार के सिवा कोई चारा नहीं दुकानदार का पहले ही बहुत उधार अच्छा फिर तो शायद मुझे गाउं में कान ढूलना पड़ेगा लेकिन अम्मा तो गई हुई है मैं रानी को किसके पास छोड़ूँ है लेकिन मीना स्कूल छोड़ दे हम ये भी तो नहीं चाहते हैं लेवाई को छोड़ दे ओ नहीं मुझे स्कूल से ना उठाना मैं भी ये नहीं चाहता हूं लेकिस के बगर गुजारा भी तो नहीं है अच्छा मैं दुकानदार के पास जाता हूं हम भी चलेंगे साथ आज सो नो सो एक हाजार अरे बड़े पैसे आ गए मेरे पास कहू भई कैसे आना हुआ तुन्हें तो पता है बवाई का मौसम आ गया है मैं धान के बीच की बोजी उधार लेना चाहता है हैं अरे तुक तो पहले ही काफी उधार ले चुके हो हाँ हाँ लेकिन मैं तुम्हारी पाई पाई यादा कर दूँगा लेकिन तुम्हें इस राकाफ के लिए इस काफस पर अगुठा लगाना है ठीक है ठेरो जरा मैं अपने खाते वे तो लिख लू या जी ये बीच के पैसे उर्सूद वगहरा बिलाकर कुल 800 रुपे हो गए ये सारे पैसे तुम्हें फसल पर देने होंगे अगुठा इदर लाओ ये यहाँ अपना गुठा लगा दो अबार रुको देखो तो इसमें 800 रुपे नहीं बलके 800 रुपे लिख रखे हैं अरे क्या वाकई आजकल मुझे सही नजर नहीं आना छोटी सी भूल हो गई छोटी सी भूल ये हजार कटके अब तो ठीक है ना हाँ आज सो रुपे हाँ शायद तुम स्कूल जाती हो हाँ मीना स्कूल में बहुत सी काम की बातें सीक रही है हाँ अच्छा वे चलते हैं खुदा आफिस तुमने बड़ी होश्यारी से दुकांदार की चलाकी को पकड़ लिया अल्ला करे कि हम उसका पैसा वक्त पर वापिस कर सके मीना मैं पूरी कोशिश करूँगा कि तुम्हें स्कूल ना छोड़ना पड़े अब तो फिर हम क्या करेंगे मेरी तो कुछ समझ में नहीं है देखो क्या होता है खुदा आफिस खुदा आफिस प्यारे बच्चो खुदा आफिस क्या हो अमीना तुम इतनी उदास की हो शायद मुझे स्कूल छोड़ना पड़ेगा ओ नहीं तुम ये क्यों कह रही हो तेरी मा को शायद काम के लिए बाहर जाना पड़े फिर मुझे अपनी छोटी बहन का खयार रखना पड़ेगा मुझे स्कूल बहुत अच्छा रता है वैं स्कूल नहीं चोडना चाहिए तालीम बहुत जरूरी है मैं क्या कर सकती हूँ चलो मैं तुम्हारे साथ ख़र चलू और तुम्हारे माबाब से बाग करूँ कि तुम्हें काम के लिए बाहर जाने की जरूगत नहीं तुम घर रहकर भी काम शुरू कर सकती हो आज कल तो ऐसे इदारे मौजूद है जो कारोबार शुरू करने के लिए कर्स देते हैं कि अधिया करना होगा पहले हापस में मुश्वरा कर लो जब यह कर लो कि क्या काम करना है फिर हम कर्स के लिए दो रखास लिखते हैं यह तो बहुत अच्छी बात है लेकिन लोग कहते हैं कि निदारों से ख़ज़ा असल करना बहुत मुश्किल है ठीक है यह इतना असाल नही लेकिन कोशिश करने में क्या हाच है तो पर हम कौन सा काम शुरू करें इंग साइकल करीद लेते हैं ऑ राजू कप्रिसीर के मशीन ने ले ले गाउं में पहले बहुत से लोग कप्रिसीर हैं हाँ यह बात तो है एक गाए ना खरीड ले फिर हम उसका दूद फरोग कर सकते ह हाँ ये हुई ना काम की बात हम लाल रंग की गाए खरीब हुए तुम्हें लाल रंग बहुत पसंद रहा हुआ राजू शहर में दूद बेशने के लिए हमें एक साइकल भी तो खरीदनी पड़ेगी न अल्ला करे मां को कर्दा मिल जाए पैसे पैसे हमें पैसे मिलके क्या तुम्हें भी पैसे मिले हैं नहीं हमाई मां को कर्दा मिला है यकीन नहीं आता सूथ तो बहुत ही कम है और कर्दा वापस करने के लिए पूरा साल पड़ा है प्रूरा सुन्य बहुत है कर दो नहीं, अ हा जो फब वो अ कर दो कर दो कर दो कर दो हनु भाँ अब तुम साइकल भी चला रही हो और क्या क्या करोगी यह इधर क्या हो रहा है अब वो इसका दूद बेचेगी और तो को पैसों का बाबला बर्दों पे छोड़ देना चाहिए कान खोल के सुनलो तुम अगर इस महीने के आँखने दिन सूरज गुरूब होने से पहले पहले मेरा करजादा ना किया तो मैं तुम्हारी काई और बच्छडा खोल के ले जाओंगा और इस बत्तमीज तोते को ले जाके किसी सरकस वाले को बेच जोगा याद रखना सूराज गुरूब होने से पहले पहले यह है आज का दूद्ध लाओ शहर जाके मैं इसे बेचाओं अब किसी तबियत है थीक नहीं है बुखार बढ़ रहा है और हा मुझे तो अब याद आया है दुकांदार ने शाम से पहले हैं तुकांदार ने शाम से पैसे लेने भी आना है मीनम ने कितने पैसे जम्म कर लिए दो चार छे बैंक की केस्ट और गाय का खर्चा निकाल कर हमाएं पास छेसा और बच्छते हैं हला का शुकर है कि तुम्हें स्कूल में पैसो के साथ सीख लिया है हमें तुकांदार को देने के लिए दो सो रुपे और चाहिए हम उसे गाये बच्छे और मिठो को नहीं ले जाने देंगे हमारे कुछ पैसे दूदवारे की तरफ हैं लेकिन मैं कैसे जाओं क्यों ना मैं और राजु जाकर लिया है अरे हां तुम लोग चले जाओ आओ राजु चले कि अज़िए कि अज़िए कि अज़िए कि अज़िए कि मैं तुम्हारी गाये बच्छडा और तोता लेने के लिए आया हूँ इस तरह रुक जाओ पैसे आ रहे हैं नहीं सुरज ढूग गया अब मैं ज़ादवर लेकर ही जाओगा वीना हमें देर और यह चलाओ और तेज और तेज और तेज चलाओ कि मैं बहुत थक गई हूँ अब ही वो तोता किदर है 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 ला सुरज ढूगल को है हमें बहुत देर हो जाएगी जल्दी करो मिच्छू यह पैसे मा को पहुचा दो चलो भी ठैरो यह लो अपने पैसे आईए पैसे कहां से आ गए यह हमने दूद पर आफ करके जमा किये हैं औरत और कारोबार यह कुछ अच्छा नहीं है क्यों हमें तो कारोबार में बहुत फाइदा हुआ है मीना और उसकी माने मिलकर यह सब किया अब मुझे पैसे उधार लेने के लिए तुम्हारे पास नहीं आना पड़ेगा तो यह सब मीना का किया धरा है यह स्कूल जाकर कुछ ज्यादा ही सीख रही है क्या दीशी भॉल मैं जा रहा हूँ अब छोड़ ओओ मीना अब तो तुम स्कूल बिल्कुल नहीं चड़ोगी ठीक है हाँ हाँ बिल्कुल है हाँ बैए निच्चू बताओ तुम्हेस कशक कशक जा रहे हो